दोस्तों, आज इस वीडियो में हम करने वाले हैं कंपैरिजन दो न्यूली लॉन्च्ड स्मार्टफोन्स का, जिसमें पहला smartphone आता है Realme की तरफ से और इसका नाम है realme narzo 20A और दूसरा smartphone आता है मोटोरोला की तरफ से और इसका नाम है Motorola E7 Plus। और दोनों ही स्मार्टफोन्स काफ़ी वैल्यू फॉर मनी है और दोनों के ही चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी इंटरनल वेरियंट नौ हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये का आता है और दोनों ही इस प्राइस रेंज में काफ़ी वैल्यू फॉर मनी स्पेसिफिकेशंस देते हैं। आज इनका हम इन डेप्थ कंपेरिजन करने वाले हैं और आपको बताने वाले हैं कि कौन सा smartphone आपके लिए रहेगा बेहतर। दोस्तों, शुरुआत करते हैं दोनों ही दोनों की डिज़ाइन के साथ में और दोनों में ही आपको ड्यू ड्रॉप नॉच मिलती है और पीछे की तरफ प्लास्टिक बैक मिलता है। अगर बात करें इसकी कैमरा हाउसिंग की तो यहाँ पे आपको realme narzo में परपेंडिकुलर कैमरा हाउसिंग मिलती है और मोटोरोला में आपको रेक्टेंगुलर मिलती है। आगे की तरफ आपको 6.5 इंच की एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाली डिस्प्ले मिलती है जो आती है I P S L C D panel के साथ में और दोनों की ही जो व्यूइंग एंगल्स है वो ठीक है और एच डी प्लस रेजोल्यूशन के कंपैरिजन में काफ़ी अच्छे हैं। दोनों में ही आपको 60 हर्ट्ज़ का स्क्रीन रिफ्रेश रेट मिलता है, हाई रिफ्रेश रेट नहीं मिलता। दोस्तों, अगर बात करें इसके प्रोसेसर की तो यहाँ पे आपको बड़ा डिफरेंस मिलता है। यहाँ पे आपको realme narzo 10A में 665 मिलता है स्नैपड्रैगन का, जो थोड़ा सा पुराना हो चुका है और काफ़ी पहले आ चुका है, ये Realme 5 से ही आ रहा है। और दोस्तों, अगर बात करें Motorola E7 की तो यहाँ पे आपको एक नया प्रोसेसर मिलता है स्नैपड्रैगन की तरफ से 460 और दोनों ही परफॉर्मेंस के मामले में ऑलमोस्ट सेम है। यहाँ पे 460 थोड़ा सा कम है, थोड़ा सा सस्ता है और थोड़ा सा कम परफॉर्म करता है और स्नैपड्रैगन 665 थोड़ा ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करता है। दोस्तों, अगर बात करें कैमरास की तो यहाँ पे आपको Motorola E7 Plus में एक अच्छा कैमरा मिलता है और ये कैमरा के डिपार्टमेंट में Realme से ज़्यादा अच्छा है। यहाँ पे आपको 48 मेगापिक्सल का बैक कैमरा मिलता है, साथ में आपको ट्रिपल कैमरा मिलता है, एक वाइड एंगल मिलता है और एक डेप्थ मिलता है। वहीं अगर बात करें realme narzo की तो यहाँ पे आपको ट्रिपल कैमरा ही मिलता है, पर इसका जो प्राइमरी सेंसर है वो 12 मेगापिक्सल का है और साथ में आपको यहाँ पे 2 मेगापिक्सल का डेप्थ और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो भी मिलता है। दोस्तों, अगर बात करें दोनों की सेल्फी की तो यहाँ पे आपको दोनों में ही 8 मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है। तो कैमरा के कंपेयर कैमरा के मामले में डेफिनेटली Moto E7 Plus आपको बेटर कैमरा परफॉर्मेंस देता है, क्योंकि 48 मेगापिक्सल का सेंसर आपको डे लाइट में काफ़ी अच्छी फोटोज़ क्लिक करके देता है। दोस्तों, अगर बात करें बैटरी की तो दोनों में ही आपको पाँच हज़ार एम एच की एक बड़ी बैटरी मिलती है और साथ में दोनों में ही आपको 10 वॉट का फास्ट चार्जर मिलता है यूएसबी टाइप बी के साथ में। तो दोनों दो, दोस्तों Realme में आपको Realme UI मिलता है और साथ में आपको मोटोरोला में स्टॉक एंड्रॉयड मिलता है। दोस्तों, अगर बात करें दोनों के ही प्राइस की तो नौ हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में आपको चार जी बी रैम और sixty four G B internal memory मिलती है और realme narzo 20A में आपको एक three G B thirty two G B वाला वेरिएंट भी मिलता है जिसकी प्राइस आठ हज़ार चार सौ निन्यानवे है। तो दोस्तों, दोनों में से कौन सा smartphone आपके लिए रहेगा बेहतर? तो यहाँ पे आपको Motorola E7 Plus four G B RAM sixty four G B एक बेटर पिक है, जहाँ पे आपको स्नैपड्रैगन 460 मिलता है। साथ में आपको यहाँ पे कैमरा में 48 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है, 6.5 इंच की एक बड़ी डिस्प्ले मिलती है, पाँच हज़ार एम एच की एक बैटरी मिलती है और साथ में स्टॉक एंड्रॉयड मिलता है। तो वो एक डेफिनेटली एक अच्छा पिक हो सकता है। तो दोस्तों, बस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारा चैनल, शेयर करें हमारा वीडियो अपने दोस्तों के साथ में और बने रहें अगले वीडियो तक। Thank you so much for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।